तो हेलो दोस्तो स्वागत थे आपका हमारे इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं डीएपसी से आल के डाइडेक्ट रिक्रेडमेंट का जो नोटिस आया था उसी से रिलेटेड कुछ बाते आपसे करने वाले हैं इसका जो डीएपसी से का जो रिक्रेडमेंट आया है 515 पलस सीट के लिए जिसमें आई टी आई और डिपलोमा लेबल के जो पोस्ट थे जुनियर एक्जिकेटिव और एक्जिकेटिव दो पोस्ट के लिए फॉम मांगे गए थे और जिसमें अलग अलग पोस्ट थे का टाइम हो चुका है अब आपके एक्जाम का समय नजदीक आ गया है ये फॉम जब आया था उसकी डेट थी 20 माई 2023 को और इसका क्लोजिंग हो चुका था दोस्तो 19 6 2023 को और ये 26 और 30 तारी को date of opening the window for application form correction अगर जिस भी बैक्ती ने अपना correction नहीं किया था फॉम बनने में कोई गलती हुई थी उसके लिए डिएफसीसी ने एक टाइम लाइन रखा था 26 जून से 30 जून के बीच का टाइम दिया गया था जिसमें की आप form फिल करने टाइम में आपका कास्ट में नाम में फादर्स नेम माक्स वगेरा में जो भी अगर कोई गलती हुई होगी तो उसको सुधारने का डिएफसीसी ने भी चांस दिया था तो बेसिकर ये सब डेट खतम हो चुके हैं आज हमारा 21 जूलाई 23 जूलाई का समय है तो आपके पास अब टाइम ज़्यादा बचा नहीं है और इसका टेंटिटिव जो सीडियूल है फर्स्ट सीबिटी का देख सकते हैं अगस्त महीना ही है तो अभी से लेकर के अगस्त के किसी भी डेट में 15 से 20 तारी के डेट में कभी भी इसका एकजाम हो सकता है या तो अगस्त के फर्स्ट वीक में ही हो जाए हलाकि अभी तक एडमिट कार्ड का कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है तो आप ये सियोर रहे है कि एडमिट कार्ड आने से 10 से 15 दिन का टाइम मिले इस बचा है सेवन डे का जो अभी टाइम बचा है इधर सेवन डे है इस मन्त में जुलाई में और बाकी अगस्त का जो टोटल मंत है तो अगर इस बीच डेट में अगर एडमिट कार्ड या एडमिट कार्ड जारी किया जाता है डिए नवारrek तो आप अंदाज लगा सकते ह कि इसका एक जो एक्जाम है वो 15 से पहले के डेट में भी संभव हो सकती है तो काफी कम टाइम है आपके लिए और अगर नोटिपिकेशन ये जुलाई मन्थ बीतने के बाद जो है अड्मिट कार्ट का नोटिस आता है तो ये जो परिच्छा होगा वो 15 अगस्त के बाद भी हो सकती है तो मिला जुला के आपके पास टाइम काफी कम है और जिसने भी तैयारी अपनी अच्छी कर ली होगी उसका सेलेक्शन इसमें पक्का है डिएफसीसी काफी अच्छा ओप्शन है अभी हाल ही में जो रिकुर्मेंट है उसके अनुसाद डिएफसीसी टेक्निकल वालों के लिए काफी अच्छा ओप्शन है फिर आगे हम बात करते हैं कि इसमें जो एक्जिक्यूटिव और जुनियर एक्जिक्यूटिव एक्जिक्यूटिव में टोटल कितने पोस्ट थे एक्जिक्यूटिव में एक्जिक्यूटिव सिविल पचास पोस्ट जो थे उसमें डिप्लोमा का जो मांक्स मांगा गया था डिप्लोमा का क्वालिफिकेशन नेक्स्ट जो है इलेक्ट्रिकल भी थे एक्जिक्युटिव एलेक्ट्रिकल में टोटल 30 पोस्ट थे सेम एक्जिक्युटिव ओपी अनबीडी सबसे ज़्यादा पोस्ट की संक्या इसी में थे जिसको जेनरली हम लोग ग्रेजुएशन पे थी ये वेकेंशी 60% मार्क्स था इसको हम लोग जेनरली एक्जिक्युटिव पोस्ट की एक्जिक्युटिव फेकेंशी था जान्यृटिव की वेकैंशई थी जिसमें तीन इपार्ट्मेंट के लिए वेकैंसी निकाले गए थी वो तो electrical signal and telecom and mechanical बाकि civil के लिए वे कंसी नहीं थी लेक्टरिकल केलिए टोटल 24 च़ाइन सी है signal and telecom के लिए 148 बैकेंसी थी जिसमें qualification जो है junior executive के लिए minimum matrix जो है मेट्रिक या तेन्थ जिसको हम बोलते हैं उसमें 60% 60% माक्स और दो इस साल का डिप आई टी आई मांगा गया था रिलिस ट्रेड में जो ट्रेड है अब देख सकते हैं जुनियर एक्जिक्टिव एसंटी में 148 सीट थी जो की सबसे ज़्यादा है OPNBD के बाद Operation and Business Development Executive के OPNBD के बाद सबसे ज़्यादा जो सीट है इसी में है मेगेंकल की काफी कम सीटे हैं 9 सीटे ही रखी गई है तो यह जो भैकेंसी थी और इसका अपडेट एक्जाम का नजदीक आ गया है थोड़ा सा हम स्लेवस के बाद में फिर से बात कर लेते हैं स्लेवस और सेलेक्शन प्रोसेस स्लेक्शन प्रोसेस का पले हम देखते हैं जो सेलेक्शन प्रोसेस है और वेरियस पोस्ट के लिए एक्जेकिटिव और जुन्यर एक्जेकिटिव में civil electrical लोपियन बीडी फिनांस एच आड़ human resource and information technology आई टी अब इसमें कितने स्टेज में exam होंगे और क्या होगा इसके बारे में बात कर लेते हैं हम सबसे पहले बात करते हैं इसमें जो है ईन सभी के लिए डेखसकते हैं and CBT2 ये दोनों के लिए सेम होगा इसमें CBAT computer based application test ये भी column दिया गया है जो कि इन सभी post में किसी के लिए नहीं है operation and business development को छोर के अभी हम बात कर रहे हैं इसमें document verification किये जाएंगे और इसके बाद हर एक category के लिए जो है medical test का criteria रखाया गया है वो medical test होगा यानि कि इन सभी post के लिए executive में OPNPT को छोड़ के civil electrical finance HR और technology पे जो vacancy है उसमें stage 1 और stage 2 यानि कि generally आप pre और मिन समझ सकते हैं उसके बाद document verification होगा medical test होने के बाद final selection होगा अब हम बात करते हैं OPNBD की तो OPNBD का जो है executive post के लिए जिसको की हम लोग generally SM या SM करते हैं assistant station master चुकि शुरुवात में जो joining होती है वो SM के रूप में ही होती है उसके बाद में promotion होने के बाद post change होता है जब executive से senior executive बनते हैं candidate तो उसको हम लोग SM बोल सकते हैं station master तो पांचों stage से OPNBD को गुजरना होगा नेक्स्ट अब हम बात करते हैं जुनियर executive के लिए जुनियर executive के लिए भी है दो एक्जाम रखा क्या है cbt-1 and cbt-2 cbt-1 electrical snt और mechanical और इसके लिए कोई भी cb80 नहीं होगा और document verification and medical test होंगे तो जो cb80 है वह क्या है cbt-1 and cbt-2 cbt-1 है जो qualifying in nature है यानि कि इसमें सिर्फ marks gain करने के बाद 20 गुना candidate को ही बस क्या किया जाएगा मेंस के लिए भीजा जाएगा अब थोड़ा इसका हम selection process पे बात करते हैं क्या एक्जाम process है तो देखिए आप यहां पे एक्जाम process देख सकते हैं there shall be to stay cbt-1 and cbt-2 for advertised category के लिए a standard of question for both cbt will generally incompatibly with educational standard prescribed by the post जिस भी post के लिए जो भी educational qualification prescribed किया गया है उसमें उसी कि अस्तर से एक्जाम होंगे cbt-1 and cbt-2 के लिए negative marking है one by four यानि के अगर आप चार question गलत करते हैं तो आपका सही से एक number काट लिया जाएगा simple से भासा मैं समझ सकते हैं अब देखें जो cbt-1 की हमने बात की थी will be screening nature यानि कि यह सिर्फ और सिर्फ जो multiple number में vacancy पे seat भड़े गए हैं यानि form जो भड़े गए हैं उसी पे इसको बस candidate को screening करने के लिए ही है अस्कोर और नर्मलाइज अस्कोर ओप cbt-1 यूज ओनली फोर सॉट लिस्ट कंड़िडेट फोर सिविटी टू जो भी इसकोर या नर्मलाइजेशन अस्कोर होगा cbt-1 का वो केवल और केवल स्टेज 2 के cbt में एक जान देने के लिए ही उसको सॉट लिस्ट किया जाएगा फिर नेक्स्ट देखते हैं जो हमने बात किया था कि cbt-1 जो है स्क्रेइनिंग नेचर का है और उसके बाद क्या होगा सेकेंड स्टेज ओप कंप्यूटर बेस्ट इसमें क्या किया जाएगा 20 टाइम कम्यूनिटी वाइज पोस्ट नोटिफाइज मेरिट स्टेज ओप सीबिटी तो 20 टाइम्स 20 गुना कंडिडेट को cbt2 के लिए भेजा जाएगा फिर डोकुमेंट बेडिपिकेशन या मेडिकल जो होंगे एक्वल नमबर और कम्यूनिटी वाइज तो इसमें जो है टोटल जितने सीट होंगे उतने ही कंडिडेट को बुलाया जाएगा हाला कि DFCC में एक option है कि वेटिंग लिस्ट भी जाड़ी किया जाता है जो कि आभी का सबसे अच्छा option है कि वेटिंग लिस्ट के बाद भी अगर आपका selection कुछ नमबर से दसमलो में कुछ नमबर से आपका अगर selection छूट जाता है तो आप वेटिंग लिस्ट में भी आपका chance है कि आपको बुलाया जाएगा तो यह कुछ प्रोसेस है इसके अब हम स्लेवस CBT1 के स्लेवस और CBT2 के स्लेवस को थोड़ा देख लेते हैं एक्जाम pattern क्या रहेगा तो इसमें एक्जाम pattern mathematics और reasoning देख सकते हैं mathematics और numerical ability जो है CBT1 जो है हर एक stage हर एक post के लिए CBT1 स्टेज का स्लेवस है उसके बाद general awareness 15 question general science भी 15 question और उसके बाद जो है knowledge about railway और DFCCL के history हो present हो और current जो भी question हो वो 10 question इससे रहेंगे तो total 100 question है जिसमें से आपको एक marks per question के लिए दिया जाएगा और 90 minute candidate को दिये जाएगे 10 गंटा का समय होगा और 120 minute जो है दो गंटे का समय जो है physically जो candidate होते हैं उनके लिए दिया जाएगा और second stage की बात करते हैं तो second stage जो है वो 120 question का होगा और one marks per 3 question के लिए दिये जाएगे और 120 minute का समय भी दिया जाएगा और यही जो होगा वो क्या होगा वो qualifying होगा जो merit list के लिए होगा तो यह कुछ डीप सिसी के जो अब इसके एक्जाम के डेट नलदी का चुके हैं तो इसी के बारे में हमने थोड़ा सा आपके साथ रिवाइज डिसकस किया अगर आपकी कोई क्यूरी है तो आप हमसे पूछ सकते हैं हिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगती है और अगर आप दियारी कर रहे हैं तो कि पर हमें कमेंट करें धान्यवाद दोस्तों झाल आपके साथ